Hello friends, welcome back. तो दोस्तों, आपको भी अगर डिग्री, डिप्लोमा, migration डुप्लीकेट या ओरिजिनल मंगवाना है तो आप किस तरह से आवेदन कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको बरकतुल्ला विश्वविद्यालय के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। आपको जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको ऑनलाइन सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर सर्विस का ऑप्शन नज़र आएगा, यहाँ पर आपको फिर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारी सर्विस दी हुई है, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है दोस्तों और नीचे की ओर आ जाना है। यहाँ पर देखिए आपको काउंटर बेस एप्लीकेशन दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए पहला एप्लीकेशन डिग्री डिप्लोमा migration, यहाँ पर ऑप्शन है भाई, यहाँ से आप आवेदन कर सकते हो। अप्लाई करने का ऑप्शन इसके आगे अप्लाई लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक कर कर आप आवेदन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर देखिए भाई आपको किस तरह का आवेदन यहाँ पर करना है, आवेदन के प्रकार। अब यहाँ पर आपको duplicatemarksheet चाहिए, डिग्री चाहिए या फिर migration चाहिए, जो भी आपको चाहिए भाई यहाँ पर सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। तो आपको जो भी यहाँ से मंगवाना है उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर अभी हमें जो है डिग्री मंगवाना है, तो हम यहाँ पर डिग्री पर यानी कि उपाधि वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना नामांकन और रोल नंबर डालना है, कैप्चर कोड और सर्च पर क्लिक कर देना है दोस्तों। तो ये आपकी जो मार्कशीट है उसमें से देखकर आप यहाँ पर डाल दें और सर्च कर दें। सर्च करने के बाद आपकी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी, आपको चेक कर लेना है। सबसे ऊपर यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन वगैरह लिखे हैं जो आपको पढ़ लेना है, यानी कि भाई जो भी डिटेल्स आप यहाँ पर फिल करें अपनी मार्कशीट में से देखकर फिल करें, और अगर कुछ भी गलत होता है तो भाई आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर फ़ीस जो है तीन सौ रुपये लगेगी, यानी कि तीन सौ रुपये तो आपको फ़ीस देना होगा यहाँ पर मार्कशीट, डिप्लोमा, डिग्री जो भी आप मंगवा रहे हैं उसके लिए, और पच्चीस रुपये पोर्टल चार्ज, यानी कि तीन सौ पच्चीस रुपये आपको यहाँ पर देना होगा। तो भाई ये आप यहाँ पर पढ़ लें दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर देखिए इंग्लिश में नाम लिखा हुआ आएगा एक साइड, अब आपको दूसरे साइड यहाँ पर हिंदी में नाम लिखना होगा। आप कहीं से कॉपी पेस्ट कर कर भी लिख सकते हो, या फिर ऊपर जो है गूगल ट्रांसलेट का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर आप हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करें और अपना जो नाम है उसे हिंदी में आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो आपको अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम यहाँ पर हिंदी में लिखना होगा। तो यहाँ से मैं हिंदी सेलेक्ट कर देता हूँ और नाम लिख देता हूँ दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर, श्रेणी और अप्रवासी भारतीय वाला ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर जेंडर में आप जो भी अभी चुन लें। इसके बाद श्रेणी जो भी आपकी श्रेणी है S C, S T, O B C वो चुन लें। अप्रवासी भारतीय में आपको यहाँ पर नो कर देना है। तो इतना आपको यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर पूरा पता वाला ऑप्शन रहेगा, यानी कि पूरा एड्रेस आपको यहाँ पर डाल देना है। पिन कोड का ऑप्शन नीचे दिया हुआ है, तो आपका जो भी गांव शहर है आप यहाँ पर अपना गांव शहर का नाम लिख दें और अपना पिन कोड यहाँ पर डाल दें दोस्तों। इसके बाद मध्य प्रदेश के मूल निवासी, तो मध्य प्रदेश के मूल निवासी में आपको यस कर देना है। यस करने के बाद आपको जो है नेक्स्ट ऑप्शन ज़िले का ऑप्शन मिलेगा, तो आप जिस भी ज़िले से हैं तो अपना ज़िला यहाँ पर चुन लें दोस्तों। इसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पर आ जाएगा, क्योंकि भाई मोबाइल नंबर जो आपने कॉलेज में एडमिशन करवाया था जब मतलब तब का मोबाइल नंबर यहाँ पर दिया हुआ है, अगर नहीं तो आप इसे चेंज भी कर सकते हो। तो यहाँ से आप अपना ज़िला चुन लें दोस्तों, मोबाइल नंबर पहले से रहेगा। इसके बाद जो भी फैकल्टी आप मतलब जो भी विषय आपके पास था संकाय, आपको यहाँ से चुन लेना है, बी ए, बी एस सी जो भी रहा हो दोस्तों।
ठीक है, तो यहाँ से आप चुन लें, सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके बाद यहाँ पर रेगुलर या प्राइवेट जो भी थे, आप रेगुलर आपने किया या प्राइवेट किया, आप यहाँ से चुन लें दोस्तों। इसके बाद महाविद्यालय मतलब आपकी कॉलेज का नाम आपको यहाँ पर डालना होगा। तो कॉलेज का नाम भाई यहाँ पर काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, जिसमें कि आपको किस तरह से नाम ढूंढना है तो अपनी मार्कशीट में आपको जो है अपनी कॉलेज का नाम देखना है और उसके आगे कुछ नंबर लिखे होंगे 102, 104, 105, तो वो नंबर पर आपकी कॉलेज यहाँ पर आपको मिल जाएगी दोस्तों। तो इस तरह से आप अपनी कॉलेज यहाँ पर चुन सकते हैं। इसके बाद फिर से आपको यहाँ पर पाठ्यक्रम का नाम चुन लेना है, जो भी आपका सब्जेक्ट है, और अगर नहीं है तो आपको अदर का ऑप्शन लेना है और यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट आपका था वो आपको टाइप कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिलेगा यहाँ पर, क्या आप चिकित्सा शिक्षा के छात्र हैं, तो आपको यहाँ पर अगर हैं तो यस करें, नहीं तो नो पर क्लिक कर देना है आपको। परीक्षा फल में आपको यहाँ पर जो है पास कर देना है, क्योंकि जो पास है वही यहाँ पर डिग्री डिप्लोमा के लिए अप्लाई करेंगे, फेल वाला तो कोई करेगा नहीं। परीक्षा का वर्ष, किस वर्ष आपने जो है परीक्षा उत्तीर्ण की है तो वो वर्ष आपको यहाँ पर चुन लेना है। श्रेणी आपको यहाँ पर चुन लेना है, यानी कि आपका फर्स्ट डिवीजन सेकंड डिवीजन जो भी बना है वो आपको चुनना है। परीक्षा का जो सेमेस्टर है तो वो सिक्स सेमेस्टर था हमारा लास्ट, वो हम यहाँ पर डाल देते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर मार्कशीट अपलोड करना है, 250 के बी से ज़्यादा की नहीं होना चाहिए। लास्ट टाइम की आप मार्कशीट यहाँ पर अपलोड कर दें दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर आपको टिक करना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा, पर यहाँ पर पेमेंट नहीं, फीस अप्राप्त लिखा हुआ आ जाएगा। तो यहाँ पर फीस अप्राप्त लिखा हुआ आ जाएगा, आप चेक कर लें, इसका प्रिंट आप निकाल कर रख लें दोस्तों। यहाँ पर आवेदन क्रमांक वगैरह आपको नज़र आ जाएगा, जिससे कि आप पेमेंट बाद में भी कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर इसे आप सेव कर कर रख लें। वैसे मैं आपको पेमेंट का ऑप्शन भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए आपको जो मार्कशीट आपने अपलोड की है, ये नीले कलर में जो ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक कर कर अपनी जो मार्कशीट आपने अपलोड की है वो भी देख सकते हो दोस्तों। तो चलिए आपको प्रोसेस टू पेमेंट पर क्लिक करना है पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर दें दोस्तों प्रोसेस टू पेमेंट पर, इससे कि यहाँ पर जो है आप पेमेंट कर पाएंगे। तो भी आपको ओके पर क्लिक करना है। फिर से एक बार और यहाँ पर प्रोसेस टू पेमेंट पर मैं क्लिक करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर यूपीआई का ऑप्शन बढ़िया है पेमेंट के लिए, क्योंकि इससे आसानी से पेमेंट हो जाता है। तो यूपीआई पर आप क्लिक करें। इसके बाद यहाँ पर पेटीएम का ऑप्शन आएगा, जैसा कि हर वीडियो में आपको बताता हूँ दोस्तों। तो ये इसके बाद पेटीएम पर क्लिक करें। यहाँ पर फिर आपको पेमेंट दिख जाएगा कितना पेमेंट आपको यहाँ पर करना है। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्यूआर कोड आ जाएगा, जिससे आपको स्कैन करना है और स्कैन कर कर पेमेंट कर देना है। गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह जिससे भी चाहें आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद यहाँ पर एक स्लिप जनरेट होगी, वो आपको डाउनलोड कर कर रख लेना है दोस्तों। तो इस तरह से आप आसानी से जो है अपना आवेदन कर सकते हो। और इससे संबंधित कोई भी परेशानी हो आपको तो आप कमेंट करें दोस्तों, बेझिझक मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें, ताकि इस तरह की और वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपके लिए मैं लाता रहूँ दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद।